अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ chicken lollipop की रेसिपी जो बहुत टेस्टी बनता है और मैं आज आपके साथ दो तरह के chicken lollipop को बनाना बताऊँगी। पहला वाला, ये वाला जो है chicken lollipop एकदम जूसी बनेगा और एकदम मसालेदार और इसको बनाना भी बहुत आसान है। और दूसरा वाला chicken lollipop ऊपर से एकदम क्रिस्पी और अंदर से एकदम जूसी दही वाली चटनी के साथ इसे एंजॉय करना बहुत मज़ा आएगा इसे खाकर। चलिए फिर शुरू करते हैं। एक किलोग्राम मैंने chicken lollipop ली हूँ। इसको धुलकर एकदम अच्छे से साफ़ कर ली हूँ। सबसे पहले हमें चिकन को मैरिनेट करना है ताकि वो अंदर से एकदम जूसी बने। अदरक, लहसुन और तीन से चार हरी मिर्च को मैंने एकदम अच्छे से बारीक पीस ली थी। इस तरीके का इसका पेस्ट बन गया है। एक चम्मच vinegar डालेंगे, यानी सिरका, और एक चम्मच dark soya sauce डालेंगे। इसी के साथ साथ कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे एक चम्मच भरकर। ये तीखी बिल्कुल भी नहीं है, कलर के लिए डालना है। एक अंडा ली हूँ मैंने और इसके येलो वाले पार्ट को नहीं डालेंगे, सिर्फ वाइट वाले को। एक किलो चिकन के अंदर एक अंडा काफ़ी है और इन सब चीज़ों को एकदम अच्छे से मिक्स करना है। ये देखिए, इसको हटा देंगे। एकदम अच्छे से चारों तरफ से chicken lollipop के अंदर मसाला चला जाए, इस तरीके से अच्छे से मिक्स करेंगे आधे मिनट के लिए। आप देख सकते हो मैंने एकदम अच्छे से मिक्स कर ली हूँ। अब इसी के साथ साथ हम कुछ मसाले डालेंगे और भी। तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर डालेंगे आधी चम्मच, काली मिर्च पाउडर डालेंगे एक छोटी चम्मच, एक चम्मच नमक डालेंगे। अब इसके अंदर तीन चम्मच Maida डालना है। ये देखिए मैंने तीन चम्मच डाल दी हूँ और दो चम्मच कॉर्नफ्लोर डालना है। इससे chicken lollipop बहुत क्रिस्पी बनेगा। ये दो चम्मच डालना है कॉर्नफ्लोर और तीन चम्मच Maida. इस तरीके से अब इन सब चीज़ों को एकदम अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप देख सकते हो मैंने एकदम अच्छे से मिक्स कर ली हूँ। अब इसके अंदर red food colour डालना है। इससे चिकन का कलर और भी अच्छा लगेगा दिखने में। एकदम अच्छे से मिक्स करेंगे। आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हो। ये देखिए मैंने एकदम अच्छे से मिक्स कर दी हूँ। अब इसे ढककर एक घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए रख दें ताकि चिकन एकदम अच्छे से जूसी हो जाए। आप देख सकते हो मैंने चिकन को एक घंटे के लिए रख दी थी, एकदम अच्छे से सेट हो चुका है। चलिए फिर फ्राई करते हैं। कढ़ाई में तेल गरम करेंगे और इसका फ्राई करने का तरीका ये है, पहले lolipop को इस तरीके से गरम तेल में पहले घुमा लेंगे। इस तरीके से करने से lolipop का शेप जो है वो बिगड़ेगा नहीं। इस तरीके से घुमा लेना है चारों तरफ से तेल में ताकि वो सेट हो जाए।
पहले फ्लेम को हाई रखना है, फिर उसके बाद मीडियम फ्लेम पर इसे फ्राई करना है। अगर आप जल्दी से हाई फ्लेम पर फ्राई कर दोगे तो ये ऊपर से जल्दी से पक जाएगा और अंदर से कच्चा रह जाएगा। इसीलिए इसे मीडियम फ्लेम पर एकदम आराम से फ्राई करना है ताकि ऊपर से एकदम क्रिस्पी बने और अंदर से भी एकदम अच्छे से पक जाए। इस तरीके से मैंने फ्राई की हूँ, आप देख सकते हो कितना क्रिस्पी बना है lolipop. अब इस तरीके से मैंने सारे lolipop को फ्राई कर ये तो मेरा पहला तरीका था lolipop बनाने का। मैं आपके साथ दूसरा भी तरीका शेयर करूँगी। आप पहले तरीके को देख लीजिए कितना क्रिस्पी बना है ये। ऊपर से एकदम क्रिस्पी, अंदर से एकदम जूसी, आपको मज़ा आ जाएगा इसे खाकर। आप इसे दही वाली चटनी के साथ इंजॉय कीजिए, बहुत मज़ा आएगा। इस तरीके से मैंने सारे lolipop को फ्राई कर ली हूँ। चलिए फिर दूसरा तरीका बताती हूँ। पैन में तेल गरम करेंगे। तेल जैसे ही गरम हो जाए इसके अंदर बारीक कटा हुआ लहसुन डालेंगे, बारीक कटा हुआ अदरक डालेंगे और इसको एकदम अच्छे से भून लेना है। अब इसको एकदम अच्छा सा हल्का सा भून लेंगे, ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं करना है। इस तरीके से मैंने आधे मिनट के लिए भून ली हूँ। अब इसके अंदर प्याज डालेंगे। मैंने दो बड़ी प्याज को मैंने डाली हूँ। ये वो प्याज है जो स्प्रिंग अनियन की प्याज होती है, वाइट वाला पार्ट मैंने लिया है और इसको बारीक कट हाफ कप इसके अंदर बंद गोभी डालना है, यानी कैबेज डालेंगे बारीक कटा हुआ, और इसी के साथ साथ दो चम्मच tomato ketchup डालेंगे और एक चम्मच dark soya sauce और एक छोटा चम्मच vinegar डालना है और एक छोटी चम्मच green chilli sauce और एक छोटी चम्मच red chilli sauce और कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे एक चम्मच भरकर, इससे कलर बहुत अच्छा आता है। इन सब चीज़ों को एकदम अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि वो एकदम अच्छे से पक जाए। एक छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर डालेंगे और आधे मिनट के लिए इन सब चीज़ों को भून लेना है। और एक चम्मच भरकर मैंने कॉर्नफ्लोर ली थी और इसको पानी में डालकर इसका एकदम अच्छा सा पतला घोल बना ली थी। अब ये घोल हम इसके अंदर डालेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। ये डालने से इससे बाइंडिंग बहुत अच्छी आती है और थोड़ा सा पानी डालकर एकदम अच्छे से पका लेना है ताकि कॉर्नफ्लोर का कच्चापन ना रहे। ये देखिए मैंने आधे मिनट के लिए एकदम अच्छे से पका ली। अब जो हमने chickenfry करके रखा था वो हम डालेंगे। मसाले को चिकन के ऊपर एकदम अच्छे से कोट कर लेना है। ये देखिए मैंने सारे चिकन डाल ली हूँ। अब इसको एकदम अच्छे से कोट कर लेना है। ये देखिए मसालेदार lolipop बनकर तैयार है। आप एक बार ज़रूर से ट्राई करना। चलिए फिर इसे सर्व करते हैं। अब इसके ऊपर स्प्रिंग अनियन और कैबेज डालेंगे, बहुत टेस्टी बनता है ये भी chicken lollipop.
मैं आपको करीब से बताती हूँ तोड़कर कितना ज़्यादा टेस्टी बना है ये। एक बार तो आप ज़रूर से ट्राई करना और मुझे भी बताना आपको कैसी लगी ये रेसिपी। अगर ये आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।